तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Hawkins Cookers Ltd company के बारे में, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है। कंपनी किचनवेयर के प्रोडक्ट्स बनाती है और कंपनी का मेन प्रोडक्ट है प्रेशर कुकर, और कंपनी उसके अलावा बहुत सारे अलग-अलग कुकवेयर्स भी बनाती है। अगर हम बात करें कंपनी की, तो कंपनी इंडिया में लगभग 60 सालों से भी ज़्यादा टाइम से काम कर रही है और कंपनी अपने सेगमेंट में क्लियरली मार्केट लीडर भी है और एक साथ साथ बहुत ही रेप्यूटेड कंपनी है। तो इसलिए आज की इस वीडियो में कंपनी का पूरा Fundamental Analysis करेंगे और देखेंगे कि एज ए इन्वेस्टर क्या हमें इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं, और उसके अलावा हम कंपनी के पूरे फाइनेंशियल्स भी चेक करेंगे कि कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं, और उसके बाद हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे कि आज की डेट में कंपनी हमें किस प्राइस पे अवेलेबल हो रही है, कि क्या कंपनी अंडर वैल्यूड है या ओवर वैल्यूड है। तो दोस्तों अगर हम बात करें हॉकिंस की, तो हॉकिंस एक ऐसा नाम है जो कि इंडिया में हर एक हाउस होल्ड को पता है और कहीं ना कहीं लोग इसके प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। जैसा आपको पहले बताया, कंपनी का मेन प्रोडक्ट है कुकर। कंपनी ने सिर्फ इस एक सेगमेंट के अंदर ही इतना नाम कमाया है कि कंपनी एक पूरा सुपर स्ट्रॉन्ग ब्रांड जो है वो स्टैब्लिश कर पाई है। अगर हम बाकी प्रोडक्ट्स की बात करें तो कुकर के अलावा कंपनी और भी बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है, जिसके अंदर मेनली कंपनी के पास में है तवा, फ्राइंग पैन, सॉस पैन, हांडी वगैरह। इस तरह से कंपनी अलग-अलग कुकवेयर भी बनाती है, लेकिन मेनली जैसे कंपनी के नाम से ये पता लगता है कि कंपनी मेनली कुकर्स बनाती है। और हम कुकर की बात करें तो कंपनी के पास में 90 से ज़्यादा अलग-अलग कुकर के मॉडल्स हैं जिसको लोग अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से खरीदते हैं। और इस सेगमेंट में कंपनी इतनी मेहनत कर चुकी है कि आज में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रांड कंपनी अपने बना चुकी है। एक तरीके से हम कह सकते हैं कंपनी प्रेशर कुकर के सेगमेंट में बिल्कुल स्पेशलाइज्ड है। उसके अलावा अगर हम कंपनी का रेवेन्यू भी देखते हैं तो इस तरह से कंपनी का रेवेन्यू ब्रेकअप भी हमें यही बताता है कि कंपनी को जो मेनली सेल्स या रेवेन्यू आते हैं वो 80% प्रेशर कुकर से आते हैं और बाकी का 20% सारे के सारे जो बाकी कंपनी कुकर्स बनाती है वहाँ से आते हैं। और ब्रांड्स की बात करें तो कंपनी का मेन ब्रांड तो हॉकिंस है ही, जो कंपनी के नाम से है। उसके अलावा प्रेशर कुकर में कंपनी और भी बहुत सारे ब्रांड होल्ड, होल्ड करती है, वो है फ्यूचर है, उसके अलावा कंपनी मिस मैरी है, और भी बहुत सारे अलग-अलग कंपनी में ब्रांड्स हैं जिसके अंदर कंपनी अलग-अलग कुकवेयर और कुकर्स अपने बनाती है। इसके साथ साथ हम बात करें कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की, तो कंपनी के पूरे पैन इंडिया में प्रेजेंस है, हर जगह इसके प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। उसके अलावा कंपनी के पास में लगभग 5000 से ज़्यादा डीलर्स हैं जो कंपनी का माल बेचने में कंपनी की हेल्प करते हैं। तो इस तरह से क्लियरली हम कह सकते हैं कि प्रोडक्ट वाइज कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। कंपनी एक ही प्रोडक्ट के अंदर इतना दम लगा के बहुत अच्छी कंपनी स्टैब्लिश कर ली। अभी तक तो बात होगी कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में और कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के बारे में। अब हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, क्योंकि एज ए इन्वेस्टर हमें सारी चीज़ें कंपनी की चेक करनी है, फिर ही हमें डिसाइड करना है कि हमें कंपनी से इन्वेस्ट करना है नहीं करना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल एनालिसिस करने के लिए मैं कम से कम पिछले 5 साल का डेटा चेक करता हूं, जिससे हमें कंपनी के बारे में क्लियर नॉलेज मिल सके, क्योंकि 1-2 साल में तो कुछ भी चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती हैं।
तो अगर हम पिछले कंपनी के पाँच साल का डेटा चेक करते हैं, उसके सबसे पहला जो हम पैरामीटर चेक करते हैं होता है रेवेन्यू। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 2017 में जो कंपनी का रेवेन्यू था वो था 579 करोड़, जो कि 2021 में बढ़ के होगा सात सौ बासठ करोड़ रुपए, जो कि बहुत ही बढ़िया साइन है। इससे हमें क्लियरली पता लगता है कि कंपनी के अंदर ग्रोथ काफ़ी अच्छी आ रही है। उसके अलावा अगला पैरामीटर जो कंपनी का चेक करते हैं वो है ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन। और यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत ही एक्सीलेंट कंपनी के पास ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है 56% का, 54% का। इस समय क्लियरली ये पता लगता है कि कंपनी की सोर्सिंग काफ़ी अच्छी है, कंपनी रॉ मटेरियल अपना काफ़ी अच्छे से खरीदती है और कंपनी अपनी लेबर कॉस्ट को मेंटेन कर पा रही है, इसलिए कंपनी के पास में इतना अच्छा ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन अवेलेबल हो रहा है। उसके बाद अगला पैरामीटर हमारा operating profit margin. Operating profit margin में आप देखोगे तो कंपनी में चौदह परसेंट, पंद्रह परसेंट का काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। इससे भी हमें यही पता लगता है कि कंपनी ओवरहेड एक्सपेंसेस जो है वो अच्छे से कंपनी अपने मैनेज कर पा रही है, कंपनी मार्केटिंग भी कर रही है, सब कुछ कर रही है, फिर भी कंपनी के पास में अच्छे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अवेलेबल हो रहे हैं। उसके बाद अगला जो हम पैरामीटर चेक करते हैं कंपनी का वो होता है Free Cash Flow. तो मैं आपको बता दूं, मैं नेट प्रॉफिट की जगह Free Cash Flow और कंपनी को चेक करना ज़्यादा पसंद करता हूं, क्योंकि कई बार क्या होता है नेट प्रॉफिट कंपनी बुक तो कर लेती है लेकिन सारा पैसा कंपनी को रिसीव नहीं हो पाता, कुछ बैड डेट्स हो जाते हैं, या फिर पैसा आने के बाद भी कंपनी को वापस से पैसा अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करना पड़ जाता है और वो कंपनी के पास पैसा रुकता नहीं है। तो यहाँ पे हम अगर हम हॉकिंस के केस में देखें तो पिछले पाँच साल में हर साल कंपनी के पास में Free Cash Flow अवेलेबल हुआ है। सिर्फ 2019 में एक बार माइनस में गया था, बाकी हर साल कंपनी के पास Free Cash Flow अवेलेबल है, जो कि काफ़ी अच्छा साइन है। उसके अलावा नेक्स्ट हमारा पैरामीटर है डेट बाय इक्विटी रेशियो। और रेशियो रेशियो ऐसा इंपॉर्टेंट रेशियो है जो कि हर एक कंपनी का हमें चेक करना चाहिए। ये मेनली हमें ये बताता है कि कंपनी जो भी बिजनेस कर रही है उसमें खुद का पैसा कितना इन्वेस्ट किया हुआ है और लोन लेके कितना पैसा दिया है। अगर कंपनी लोन ज़्यादा लेती है तो इंटरेस्ट पेमेंट भी ज़्यादा करनी पड़ती है, उस वजह से बहुत सारी कंपनीज में प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए हमें डेट को हमेशा चेक करना चाहिए कंपनी कितना लोन लेके बिजनेस कर रही है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो कंपनी का जो डेट बाय इक्विटी रेशियो आ रहा है वो आ रहा है जीरो पॉइंट वन थ्री, यानी कि लगभग तेरह परसेंट के आसपास कंपनी के पास में डेट है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। और अगर किसी भी कंपनी में डेट होता है तो उसके अगेन अगेंस्ट हम एक और रेशियो चेक करते हैं, उसको बोलते हैं Interest Coverage Ratio, कि कंपनी में जो भी इंटरेस्ट बन रहा है उसको पेमेंट करने के लिए कितना ज़्यादा पैसा कंपनी में अवेलेबल है जिससे वो आराम से अपना इंटरेस्ट पे कर पाए। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो कंपनी के पास 21 गुना पैसा अवेलेबल है, यानी कि जो Interest Coverage Ratio है वो है 21 टाइम्स, कि 21 गुना पैसा कंपनी में अवेलेबल है कि कभी इंटरेस्ट की कोई पेमेंट में या कोई दिक्कत आएगी तो कंपनी वहाँ से आराम से इंटरेस्ट अपना पे कर सकती है। तो ये भी बहुत बढ़िया साइन है। उसके अलावा बात करते हैं अगले पैरामीटर की, तो वो है Return On Equity. और इस कंपनी का Return On Equity बिल्कुल एक्सीलेंट है। Return On Equity में ये बताता है कि जो भी इन्वेस्टर अपना पैसा कंपनी के साथ लगाते हैं, कंपनी उनको कितना रिटर्न उस पैसे के ऊपर दे पाती है। तो पिछले साल का जो कंपनी का Return On Equity है वो है 51%। जैसा आपको पहले बताया कि एक्सीलेंट Return On Equity है कंपनी का, और सिर्फ पिछले साल का एक साल का 51% नहीं है, पिछले पाँच साल का एवरेज भी हम चेक करते हैं तो वो भी 51% है, यानी कि हर साल लगातार कंपनी 51% का Return On Equity जनरेट कर पा रही है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है, बहुत ही बढ़िया साइन है। तो इस तरह से हम ओवरऑल जो फाइनेंशियल कंपनी के चेक कर रहे हैं तो हम क्लियरली कह सकते हैं कंपनी बहुत ही स्ट्रांग है, कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत ही बढ़िया हैं, एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, कंपनी के रेवेन्यूज भी अच्छे से इंक्रीज हो रहे हैं, कंपनी के पास Free Cash Flow भी है, कोई खास डेट भी नहीं है, सब चीज़ें कंपनी के फाइनेंशियल जो है वो बहुत ही बढ़िया है। दोस्तों अभी तक हमने देख लिया कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में और कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि सारी चीज़ें अच्छी हैं। अब हम चेक करेंगे कंपनी की वैल्यूएशन कि आज की डेट में कंपनी हमें किस प्राइस पे अवेलेबल हो रही है, कि कंपनी अंडर वैल्यूड है ओवर वैल्यूड है। तो मैं आपको बता दूं किसी भी कंपनी का वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस, और उसके अंदर हम कंपनी को Free Cash Flow के ऊपर वैल्यू करते हैं कि कंपनी कितना Free Cash Flow जो जनरेट कर पा रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। तो यहाँ पे भी हम देखते हैं तो पिछले तीन साल का जो कंपनी का एवरेज आ रहा है Free Cash Flow का वो आ रहा है 72 करोड़ रुपीस, यानी कि 72 करोड़ के आसपास कंपनी हर साल कैश Free Cash Flow जो है वो जनरेट कर पा रही है। उसके हिसाब से जो कंपनी की फ्री जो फेयर वैल्यू है वो बनती है 3600 करोड़ रुपए, यानी कि एक ऐसी कंपनी जो 72 करोड़ रुपीस हर साल कमाती है उसके हिसाब से 3600 करोड़ रुपए पूरी कंपनी की वैल्यू बनती है कि अगर हम 3600 करोड़ रुपए पे करेंगे तो वो कंपनी हमारी हो जाएगी और जो भी वो Free Cash Flow है वो भी हमारा हो जाएगा। लेकिन फिर वही बात है कि हमें सारी कंपनी तो नहीं खरीदनी है पूरी की पूरी, हमें कुछ शेयर्स खरीदने हैं। तो पर शेयर के हिसाब से हम कंपनी अगर फेयर वैल्यू निकालते हैं तो आती है सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ पर शेयर, यानी कि बहत्तर सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से अगर हम Hawkins Cookers Ltd company में इन्वेस्ट करेंगे तो हम कंपनी को फेयर वैल्यू पे खरीदेंगे कि ठीक है कंपनी इतना कैश जनरेट कर रही है तो उसके हिसाब से इतना प्राइस कंपनी का बनता है। लेकिन फिर वही बात है कि जो भी हमने डेटा चेक किया है, जो भी हमने एनालाइज किया है, वो सब क्या है, वो पास्ट रिकॉर्ड है और कल को कुछ भी हो सकता है, कंपनी के साथ में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, लोगों की प्रेफरेंस चेंज हो सकती है, कोई कॉम्पिटिशन आ सकता है। तो उसके लिए हमें हमेशा मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ ही कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए। मार्जिन ऑफ सेफ्टी का मतलब होता है कि जो भी कंपनी की फेयर वैल्यू है उससे 50% पे हमें कंपनी के शेयर जो है खरीदने की कोशिश करनी चाहिए। तो जैसा आपको पता है कि पर शेयर की वैल्यू जो आ रही थी वो आ रही थी 7200, तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो गया छत्तीस सौ रुपये, यानी कि छत्तीस सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से अगर हम Hawkins Cookers Ltd company में इन्वेस्ट करेंगे तो हम अपना जो रिस्क है उसको काफ़ी अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। तो ये तो हो गई हमारी बात कि हम किस प्राइस पे कंपनी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। अब हम चेक करते हैं कि आज की डेट में कंपनी का करंट share price क्या चल रहा है। तो आज की डेट में कंपनी का करंट share price है वो है पाँच हज़ार दो सौ सत्तर रुपये। तो पाँच हज़ार दो सौ सत्तर रुपये काफ़ी अच्छा प्राइस है। क्यों? क्योंकि कंपनी की जो फेयर वैल्यू है वही सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ रही है। तो कंपनी, हम क्लियरली कह सकते हैं कि आज में ये कंपनी अंडर वैल्यूड कंपनी है, क्योंकि कंपनी फेयर वैल्यू से कम पे अवेलेबल है। हाँ, मार्जिन ऑफ सेफ्टी से थोड़ी सी ज़्यादा प्राइस है, लेकिन फेयर वैल्यू से कम है। तो इसलिए आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं। आपको जो भी सारी डिटेल दी है ये सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है, मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं कि आप इस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए या नहीं कीजिए। आपको जो प्राइस ठीक लगता हो, जो कंपनी ठीक लगती हो, आप उसके हिसाब से जाइए। लेकिन फिर भी मैंने आपको कंपनी में सारी डिटेल दे दी है। कंपनी के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं, कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी स्ट्रांग है और कंपनी की वैल्यू भी काफ़ी अट्रैक्टिव आज की डेट में लग रही है। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आपको कंपनी के बारे में सारी डिटेल नॉलेज मिल गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो हमेशा आपके लिए लाता रहता हूं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much.